Module 100 prevalence and comorbidity. So अब हम देखेंगे कि ये जो डिसऑर्डर है सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर, ये किस हद तक प्रिवेल करता है क्लिनिकल पॉपुलेशन में और जनरल पॉपुलेशन में, एज वेल एज इसके साथ कौन से ऐसे डिसऑर्डर हैं जो कि को अकर कर सकते हैं। So here we will go. अगर हम डी एस एम फाइव को देखें तो डी एस एम फाइव हमें ये बताता है कि सिक्स टू ट्वेल्व मंथ की जो प्रेवलेंस रेट है वो एस्टिमेटेड फोर परसेंट है बच्चों के अंदर। इसी तरह ट्वेल्व मंथ प्रेवलेंस जो है वो तकरीबन वन पॉइंट सिक्स परसेंट बच्चों के अंदर मौजूद है। जो क्लिनिकल सैंपल है अगर हम उसमें देखें तो जो बच्चे इन प्रॉब्लम्स के साथ आते हैं उसमें मेल और फीमेल का जो प्रपोर्शन और रेशो है वो सेम है, लेकिन कम्युनिटी के अंदर मोस्टली ये जो है ये फीमेल्स के अंदर थोड़ी सी ज़्यादा प्रॉब्लम प्रिवेल कर रही है। देन द कोमॉर्बिडिटी की हम बात करते हैं। कोमॉर्बिडिटी की मतलब ये है कि बच्चे को सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर तो है, बट इट मे पॉसिबल कि उसे जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर भी हो। जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर का क्या मतलब है कि बच्चे को फ्री फ्लोटिंग एंजाइटी फील होती है, not specifically towards the school only और towards the being getting separated from the home और द लव्ड वन, बल्कि उसको किसी भी चीज़ से रिलेटेड जो है वो एंजाइटी होती है। मिसाल के तौर पर अगर उसने आ, कहीं जाना है आ, बाहर अपने फ्रेंड्स के साथ, तो उसको उस वक़्त भी एंजाइटी होगी कि पता नहीं मेरे खिलौने ठीक होंगे नहीं होंगे, उनको पसंद आएंगे या नहीं आएंगे। So the anxiety is not related only कि अगर मैं घर से बाहर चला जाऊंगा तो मेरे घर वालों को कुछ ना हो जाए, बल्कि वो एंजाइटी इस चीज़ से भी रिलेटेड होगी कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि जो मेरे टॉयज़ हैं वो मेरे फ्रेंड्स को पसंद ना आए तो फिर मैं क्या करूँगा, या उस बच्चे को एग्ज़ाम से रिलेटेड एंजाइटी हो कि कहीं आ, मेरे पेपर्स अच्छे नहीं होंगे, मैं अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकूँगा। तो इस किस्म की जो जनरलाइज्ड एंजाइटी है आ, वो उसको फील हो सकती है। अब जनरलाइज्ड एंजाइटी के अंदर भी बहुत से ज़्यादा फिज़िकल और सोमैटिक सिम्टम्स जो हैं वो बच्चा एक्सपीरियंस करता है। तो we also need to be find out कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उस बच्चे को जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर भी है in in addition to separation anxiety disorder. Then specific phobia, it might possible कि बच्चे को सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ उसको कोई और स्पेसिफिक फोबियाज भी हैं। फॉर एग्जांपल वो बाहर अकेला नहीं जाता because he has a fear कि माइट बी उसकी तबीयत ख़राब हो जाएगी या उसका सर चकराना शुरू हो जाएगा, तो माइट बी इस तरह के उसको कोई प्रॉब्लम्स जो हैं वो एक्सपीरियंस कर रहा हो, या जैसा छोटे बच्चे होते हैं उनको इंजेक्शन से बहुत ज़्यादा खौफ आता है, तो इट माइट पॉसिबल कि इस किस्म का फोबिया जो है स्पेसिफिक फोबिया उसके अंदर जो है वो प्रिवेल कर रहा हो, ठीक है। या इसी तरह डार्कनेस से रिलेटेड जो है वो उसे फोबिया जो है वो फील होता हो, या वो पानी के करीब जाने से डरता हो, तो इस किस्म का कोई भी फोबिया जो है वो उस बच्चे के अंदर प्रिवेल कर सकता है, पॉसिबिलिटी है।
So we also need to be find out कि सेपरेशन एंड एंजाइटी डिसऑर्डर के साथ कोई और कोमॉर्बिडिटी तो नहीं है किसी और डिसऑर्डर की। तो that is something very important.